प्रिथवी और जल पढ़ चुके हैं आज की वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले हैं तेज महाबूत को तो जो तेज होता है वो वन अमांग पंच महाबूत में से एक होता है जो तेज महाबूत होता है और ये थर्ड कारण द्रव्य होता है थर्ड कारण द्रव्य कैसे होता है वो मैं जल महाबूत की जब मैंने वीडियो बनाई थी उसके अंदर भी मैं आपको बता चुका था और और यहां पर जो तेज माबूथ के लिए जो स्लोक आया हुआ है वहогод और अब इसका मतलब क्या होता है जो तेज माबूथ होता है वह वायू माबूथ से Bjork और कि अब जो तेज होता है उसके अंदर इनद और special qualities रहती है पोस करता है वह special qualities कौन कौन सी रूप सपर्ष और सब्द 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 रूप यह तीन टाइप की quality पॉस करता है तेज महाबूत और इसके अंदर सत्व और रजगुन प्रिडॉमिनेंट तरीक जे रहते हैं यह टच करने के अंदर यह होट होगा मतलब पर्ष में उष्ण होगा वाइट इन कलर होगा और वाइट इन कलर में भी कैसा होगा है बासकर सुकल होगा जल तो कैसा था अबासकर सुकल था जल भी वाइट था यह वी वाइट है यह कैसा होता है भासकर शुकल है वो कैसा था अब भासकर शुकल है भासकर का मतल़ा होता है शाइनिंग ये शाइनिंग करेगा चमकीली सफेद ये अंदगार को दूर करेगा इतरेश्पॉंसीबल फोर परिवरतन ये चेंज करने के लिए स्ब्सक्राइब ref qualities present होती है वो pause करता है 11 qualities फिर उसके बाद में बात आती है importance in आयरवेदा of तेज महाबूत अब तेज महाबूत का क्या importance है आयरवेदा के अंदर वो बम देखते हैं तो जो पित्य दोश होता है one among three दोश त्री दोश आपको पता है वाद पित्य कफ होता है उसके अंदर जो पित्य दोश होता है वो majorly form हो रखा होता है तेज महाबूत की वज़े से फिर आपने आयरवेदा के अंदर त्रेयोध अगनी भी पड़ी होगी अगनी 13 टाइपस की अगनी पड़ी होगी 13 टाइपस की अगनी कौन कौन सी होती है जठार अगनी, पंच बहुतिक अगनी और सब्त धातु अगनी पंच बहुतिक अगनी तो होती है 5, सब्त धातु अगनी होती है 7 और जठार अगनी होती है 1 इन सबको अगर मिलाएंगी तो ये 13 टाइप्स की अगनी बन जाएगी और ये जो अगनिया होती है ये हमारे बोजन का पाक करवाने के अंदर काम में आती है फिर उसके बाद में थर्मो लेगुलेशन के अंदर भी काम में आता है मेंटें नॉर्मल टेंपरेचर अफ दे बोडी फिर उसके बाद में क्लासिफिकेशन ऑफ अगनी अब हम अगनी का क्लासिफिकेशन करता है तो जो अगनी है उसको यहां पर भी दो प्रकार के अंदर बाटा गया है सेम वही टेबल रिपीट हो ही हर जग है पहला है नित्य, दूसरा है अनित्य, नित्य को बोला हमने पर्मान रूप, अनित्य को बोला हमने कारे रूप फिर जो अनित्य है उसको further three types के इंदर बाटा गया है पहला है शरीर तेजस, दूसरा है इंद्रिय तेजस, तीसरा है विशे तेजस अब शरीर तेजस क्या होता है यह present होता है आदित्य लोक में अब इंद्रिय तेजस कहां पर present होगा है चक्षु इंद्रियों में present होगा और है responsible होगा visual perception के लिए मतलब देखने के लिए यह responsible रहेगा फिर जो विशे तेजस है उसको further four types के अंदर बाटा गया है पहला है बहुम तेज दूसरा है दिवियो तेज तीसरा है उदर तेज और चोथा है अकरज तेज अब बहुम तेज का मतलब क्या होता है बहुम मतलब भूमी मान लो means earth produce form earth यह अच्छे present earth से produce होगा है इसका जो examples होगा वो होगा जौदज्वाल मुखी जौदा मुखी earth से produce होई यह तो यह तो हो गया एक्ज अध्यामपल बहुम तेजगा उसके बादने बात आती है दिवियITA तेजस की अब जो दिवियी तेज्श होता है वो दिवियस 133 में से produce होता है उसका इसका example क्या है विद्ध्यूत मतलब बिजली जो होती है वो दिविए 233 में से प्रड्यूस होती है फिर उसके बाद में बात आती है उदर तेजगी उदर मतलब क्या होता है स्टमक होता है यह present होगा हमारे दीप लेर से अर्थ की वहाँ पर एक बार में वापस से पूरा तेज नीरूपन है वो रिवाइस करवा देता हूँ आपका फटाफट ताकि आपके जो सारे concept से वो clear हो जाए और आपका revision भी हो जाए फटाफट तो हमने तेज महाबूत में क्या-क्या पढ़ा था तेज महाब रहती है तेज महाबूत में सब्सपर्स रूप वाली और सत्व हो रजगून पर डोमिनेंट रहता है यह उस्छं में ऊष्ण मीन शोटा है शाइन मतलब यह नदीज कहा हो तैब यह एक क्या हॉत उटितुक्ल वाइट को अपने अंदर तेज महाबूत फिर इसका आयरवेद में इंपोटेंच क्या है पित दोष के अंदर ये मेजरली फॉर्म होता है तेज महाबूत की वज़त से पित दोष क्या है वन अमोंग त्री दोष है पित दोष फिर उसके बाद में जो त्रयोदेश अगनी है 13 टाइपस ओफ अगनी वहाँ पर भी इसक अगनी है उसको फर्दर बाटा गया है शरीर टेज इंद्रेज विशय टेज शरीर तेज मिंद्ध प्रेज़ फिर इस रिस्पॉंसिबल फॉर वीजिवल परश्यप्शन फिर उसके बाद में जो थर्ड टाइप वह है विशय तेज अब जो विशय तेज उसको फोर यह थे तेज तीसर, उदर तेज चौथा आख दो बहां तेज होता है वह एर्थ में से प्रड्यूस होगा एक्जाम्पल जौला मुखी दिविय तेज प्रडूस होगा दिविय तोतस में से एक्जाम्पल विद्धूत इटमिस बिजली थर्ड है उदर तेज उदर मतलब होता है स्टमक प्रेजेंट होगा है एबडोमन के अंदर डाइजेशन के परपस के लिए एक्जाम्पल है जठा रगनी और चोथा है अकर तेज प्रेजन्ट इन मेटल्स ऑफ डीप लेयर ऑफ अर्थ आई होप गाईज जो तेज महाबूत है जो हमारा यह तेज निरूपन जो हमने आज की वीडियो के अंदर पढ़ा है यह आपको अच्छे समझ में आ गया होगा और कोई डाउट्स आपका रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं और गाईज अ हुआ आप